Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friends, मैंने आज से एक स्टेजर स्टार्ट किया है, जिसमें मैं आपको J.B. गुपता 8 एट इडेशन के सारे सोल सुल लूँगी. सबसे पहले मैंने सब्जेक्ट लिया है Digital Electronics. चलिए चलते हैं फर्स्ट क्वेशन की दरब. फर्स्ट क्वेशन आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे, कि which of the following is correct है? The convention is that the number 0 has the normal form representation as. तो देखें, जैसा कि किसी भी मेरे को digit का normal form पुचेगा, तो उसको हम लोग decimal में represent करते हैं. जैसे कि 1, 1 का normal form क्या हो जाएगा? 1.0, ताकि 1, यह 1 ऐसे गलत है, normal form के लिए. उसे सही किसे 2 का लिखना है, तो 2.0. इसमें मेरे पूच किस का रहा है? 0 का. 0 का क्या हो जाएगा? 0.0. ओप्शन नबर कौन है? C. इसका ओप्शन नबर C सही हो गया. Next question. The ninth compliment of इतना age है? यह मेरा decimal मेरा number दिया हुआ है, इसका मेरा ninth compliment पूच रहा है. तो किसी भी आपको अगर compliment निकाल ला हो, तो 2 number हो सकते हैं. एक हो सकता है odd, और दूसरा हो सकता है even. अगर आपको even number का, आपको अगर odd number का निकाल ला है compliment, तो वो, मेरा वो directly obtain होता है. इसको हम लोग directly obtain कर सकता है, लेकिन अगर even number का निकाल ला हो, तो सबसे पहले odd का निकाल लेंगे, तो उसमें one add कर देंगे. यहाँ पर मेरा पूछ रहा है 9th का, 9th मेरा क्या है, यह मेरा odd है, तो इसका हम लोग directly निकालेंगे, जैसा कि यहाँ पर कितने का निकाल है, 2.15, 25.639, अब 9th कूछ रहा है, तो 9th सारे को 9th से direct हम लोग subtract कर दाएंगे, यह 0, Option कौन सा मेरा match कर रहा है, Option number A, तो इसका कौन सा सही हो गया, Option A इसका सही हो गया, चलते हैं, next question जीओ, next question क्या है, the binary equivalent of इतना, इसका binary पूछ रहा है form, तो यह मेरा सबसे पर option, क्या है नमबर? इसका मेरा binary पूछ रहा है, इसमें दो है, एक इधर वाले को हम लोग बोलते हैं, integer और इधर वाले form को बोलते हैं, decimal, तो सबसे पहले मैं integer का निगालती हूं, यह मेरा integer है, तो इसका हम लोग देखिए, अगर मेरे को decimal में यह मेरा दिया हुआ है, मेरे को binary में convert करना है, तो सबसे पहले binary में convert करने के लिए आप लोग इधर देखो, 2 to the power 0, 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power 3, 2 to the power 4, ऐसे ही आप लोग इधर बढ़ते जाओगे, तो 2 to the power 0 का वतलब क्या हुआ, 1, 2, 4, 8, 16, ऐसे ही 32, ऐसे ही इधर बढ़ते जाएंगे, मेरे उको लिखना क्या है, 11, 11 मेरे उको लिखना है, 11 कैसे लिखेंगे, 8, 8, और 2, 10, और 1, यह मेरा 11 हो गया, 11 का तो, यहांसे क्या हो क्या हो क्या है, 1, 0, 1, 1, अभी मेरे, 8, 4, 2, 1 था, 8, 2, 10, और यह 11, यह मेरा 4 कोड नहीं लेंगे, इसलिए, जिसका वैल्यू हमनों काउंट करेंगे, उसके लिए 1 करते हैं, और जिसका नहीं काउंट करते हैं, उसके लिए 0 लिखते हैं, 11 का हो गया, 10, 11, अब मेरा यह इंटीजर का तो हो गया, अभी इधर का डेसिमल का लिखना है, तो डेसिमल क्या है, 0.6275, तो इसमें 0.6275 इंटू 2, इसको हम लोग करेंगे, आएगा, 1.255, जीरो, इसका सिर्फ लिखेंगे, इसका हम लोग लेंगे, 1, इधर का जो मेरा है, इजिट वो लेंगे, पॉइंट के लेफ्ट साइड वाला, इसका 1 ले लिए, इसमें फिर बचा क्या, 0.255, इसमें भी 2 का मल्टिप्लाई करेंगे, तो यह आएका मेरा कितना, 0.510, इसमें कितना इधर का डिजिट, इसमें मेरा 1 था, इसमें 0, तो 0 बेने लिख लिया, फिर मेरा बच्च, 0.51, इसमें भी 2 का करेंगे, यह कितना हो गया, 1.02, इसके भी लेफ्ट साइड वाला यह, 1 लिखेंगे, फिर ऐसे इसका एक और आप इधर का 1 लिख लिए, तो इधर मेरा 0.02 है, यह मेरा 0.02 इन्टू, इन्टू, इकवल 0.04, तो इसमें मेरा क्या है, 0, आप लोग देख सकते हो कि मेरा यह क्या बच्चा था, यह वाला, 1, 0, 1, 0, तो हम लोग हमेशा इसमें टॉप टू बॉटन चलते हैं, तो यह मेरा कितना गया, 1, 0, 1, 0, तो यहाँ पे, 11 का तो इतना हो गया था, इसके लिए कितना हो जाएगा, पॉइंट के बाद, 1, 0, 1, 0, आप लोग देख सकते हो कि कौन सा ओप्शन मैच कर रहा है, ओप्शन नमबर B, तो B सही हो गया, नेक्स्ट क्वेस्टन, यह मेरा बोल रहा है कि बाइंट्री इस इक्वल टू, यह मेरा बाइंट्री में दिया हुआ है, 1, 0, 1, 1, 001, और यह मेरा डेस्ञल में पूछ रहा है, अब आप लोग सुचोंगे डेस्मल में ही कैसे पूछ रहा है, तो आप लोग ब्रकावा ओप्शन देख सकते हो, कि सारे ओप्शन जोए डेस्ञल में ही है, परिसे लिए यह, अब इसका डेस्मल निकाल लेंगे, इसको बोलते हैं MSB तो हम लोग वैसा LSD तरफ से चलते हैं इसको लिखेंगे 1 into 2 to the power 0 प्लस इसका अगला वीट क्या है? 0 into 2 to the power 1 प्लस 0 into 2 to the power 2 प्लस 1 into 2 to the power 3 प्लस 1 into 2 to the power 4 प्लस 0 into 2 to the power 5 प्लस 0 into 1 into 2 to the power 6 अगर आप इसको कैल्कुलेट करोगे तो आपको option मिलेंगे A के टी रहेंगे तो यहां से मेरा कौन साप्शन सही हो जाएगा? A number सही हो जाएगा Next question के तरह जलते हैं? मेरा 5 number question है The decimal equivalent of binary इतना मेरा bind दीता दिया हुआ है इसका भी decimal पूछ रहा है उसी तरीके से हम लोग लिखें है पिछला question की तरह ही है बस इसमें थोड़ा सा decimal दिया हुआ है तो इसमें आपको दिक्कत हो सकती है सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसमें दो भाग में इसको डिवाइड कर लेंगे जीरो इंटू तू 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 तू. त आप लोग देख सकते हैं कि जब आप इधर जाओगे इधर क्या करोगे multiply by increasing power of base यह power increase कर रहा है तो इसको आप लोग calculate करोगे तो यह कितना आजाएगा 6 अब यह point के बाद वाला क्या है? 001 तो इसका क्या था? कि अगर हम लोग इधर जाएंगे तो multiply by decreasing power of base तो 0 into 2 to the power minus 1 plus 0 into 2 to the power minus 2 plus 1 into 2 to the power minus 3 इसको आप calculate करोगे तो आएगा 0.125 अब यह आप सबको combine कर दो 6.125 option मेरा कौन सा match कर रहा? option C सलते हैं next question के दरा sorry? हाँ हाँ sorry यहाँ पर option मेरा C नहीं C नहीं यह B option match कर रहा है आप लोग इस पर ध्यान न दे देखें कि option यहाँ पर B ही मेरा कर रहा है next question की तरह चलते है which of the following is the correct answer when इतना is subtracted from इतना by using the once complement method बोड़ा है कि यह वाला जो मेरा number है इतना subtracted from इतना मतलब कि इस वाले जो number है इससे मेरा subtract हो रहा है 111012 अगर आपको यह subtract कर बोड़ा है by using once complement आपको इसको सब्टरक्ट करना तो चलिए सब्टरक्ट करते हैं 111012 इसने प्रिट प्लस और जिसको यह subtract करना है तो यह बोल रहा है once complement तो इसका हम लोग once complement लेखेंगे अब आप लोग once compliment तो आपको लिखना आता ही होगा तो जाए कि यह मेरा number है इसमें कुछ नहीं बस 0 को 1 और 1 को 0 कर देना है तो हो जाएका 00100 00100 इसमें लोग simply अब add कर देते हैं उसको बस आप लोग add कर दो 1 और 1 0 यह carry मेरा 1 1 और 1 0 फिर से मेरा carry 1 1 1 0 और यह फिर से मेरा carry 1 carry 1 और यह यहाँ पर यह आ गया आप लोग देख सकते हो जो मेरा यह input था वो दो रो यह मेरा 5 bit का था एक, दो, तीन, चार, पाच यह भी 5 bit का था लेकिन मेरा जो यह answer आया या निकि मेरा जो output आया वो मेरा 6 bit का आ गया इसको आप लोग ऐसे समझ सकते हो वो इभी मेरा यह device है यह मेरा device है जब मैं इसमें अगर 5 input दे रही हूँ तो इसमें से मेरे को पाच ही output मिलना चाहिए है कि नहीं, लेकिन यह मेरा मिल के आ रहा है मेरे को 6 output मिल रहा है इसलिए जो यहाँ पर यहाँ पर कैरी मिट आता है उसको हम लोग यहाँ से फिर से add कर देंगे तो option यहाँ पर, मैं मेरा answer क्या जाएगा 110 में इधर s नहीं, यह तो इधर लिख जाती है 110 और यहाँ पर कैरी आ जाएगी 110 जीरो, जीरो, जीरो option क्या हो गया? 6 का D option चलते हैं next question की तरफ 2 complement of the number of कितना age इसका मेरा 2 complement पूछ रहा है तो क्या है नमबर 1010 1010101 इसका 2 complement पूछ रहा है तो अगर आपको किसी वे 2 complement मैंने आपको पहले question पहला या दूसरा question में आपको मैंने क्या बताया था? जब मेरा even number रहा है even number है तो उसमें क्या करते है? odd plus 1 करते हैं ऐसा तो 2 का सब्सक्राइब हम लोग once complement निकालेंगे क्योंकि 2 का मेरा even number है ही तो इसका सब्सक्राइब हम लोग once complement निकालेंगे once के लिए मेरे को करना क्या रहता है आप जैसा कि 0 के जगा पे 1 कर दो one के जगा पे 0 कर दो तो वो हो जाएगा once complement sorry once complement यहाँ पर मैंने यह once complement इसका निकाल दिया है यह मेरा है once complement अब इसका twice complement करना है तो odd plus क्या करना है तो one plus one कर लूँगे क्या आप लोग देख सकते हो कि मेरा option कौन सा मैच कर रहा है option number B मैच कर रहा है अब फ्रेंट आप लोग देख सकते हो इसमें कि मेरे को अगर two complement निकाला था तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर once complement निकाला यहाँ पर one add किया तो फिर मेरे को यह result मिला इतना तो exam time रहता है नहीं उस पर चाहिए कि कम से कम आप time लोग ताकि ज्यादा-ज्यादा कोईसर आप solve कर से तो इसके लिए मैं आपको एक trick बताती हूं जैसा कि मेरे को कौन से number को इसका इसका आपको क्या निकालना था तो आप देखो कि अगर आप इधर से चलो right से left की तरफ चलो आपको जहां भी one देखे तो one को same वह ऐसा ही लिख दो इसके बाद जो भी है तो बस one को zero बना दो और इसके बाद जो भी है तो zero को one बना दो और one को zero बना दो यहाँ पर जीरो है वन जीरो वन जीरो वन जीरो आप लोग देख सकते हो कि दोनों एंसर यह यह सेम ही है तो यह थोड़ा आसान है इस तरह के साब करोगे तो थोड़ा आपका थाइम भी बचेगा और option same ही आएगा चलिए चलते हैं next question की और eight number question है मेरा यह है eight number question की consider the flowing statement first statement क्या है when two unsigned numbers two unsigned numbers are added and overflow is detected from the carry into the most significant position तब से पहले इसमें जानने वाली बात है most significant क्या है फिर overflow क्या है फिर sign or unsigned क्या है यह तब से पहले हम लोग जानते हैं तो जैसा कि मैं आपको एक example के तो समझाओगी एक example मैं ले लेती हूं one zero one और यह तो आप यह example मैंने ले लिया है तो इसमें क्या है यह मैं इस वाले का मैंने पहले बनाया बताया था यह है LSB और इधर वाला कहलाता है MSB और और फिर अगर दूसरा एक जाम पर यह तो फिर मैं इसके साथ एक और add करती है अब यह मेरे को दोनों को add करना है one zero one zero one one zero और यह one यहाँ पर मेरा यह क्या है मेरा carry है तो यह जो मेरा carry बच्चा इसी को हम लोग क्या बोलेंगे और यह जो अब आते हैं हम लोग क्या है कि वेंड फूँ अंसाइड नंबर आर एड़ेड जब दो अंसाइड नंबर को add किया जाता है आन ओवर्फ्लोव इस डिटेक्टेट फ्वं अंसाइड नंबर को add करते हैं तो मेरा ओवर्फ्लोव डिटेक्ट होता है यानि कि जो मेरा carry डिटेक्ट होता है लेकिन यहां पर तो आप देख सकते हों कि एमेस भी है और इसके यह क्या है कि इन्टू नहीं है और इसके आप लोग यहां पर देख सकते हों कि जो हमने यहां पर एमेस भताया था वह इसके आउटसाइड मेरा यह ओवर्फ्लो निकला है लेकिन यहां पर तू बोल रहा है क्या इन्टू बोल रहा है तो फर्स्ट मेरा जो ऑप्सन है यह तो मेरा ऐसे ही रॉंग हो गया अब चलते हैं second cure and overflow does not occur if the two numbers added are both negative यह बोल रहा है कि ओवर्फ्लो यह दो नेगेटिव नंबर को एड करेंगे तो ओवर्फ्लो होगा ही नहीं तो चलिए लोग नेगेटिक नंबर का एक्जामपड लेकशे देख लगते हैं तो सबसे पहले नेगेटिम नबर कोता क्या है आप गये को जिसका में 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 अगरी में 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 जिका managing holiday your जिसका MSB 0 है वो मेरा positive number नेगटीव नमबर जिसका MSB 1 है तो मैं यही का एक्जामपर ले उपर वाला ही एक्जामपर में सम्झाती हूं आपको यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि जीरू और यहां पर यह त्यों नेगेट्ञी यहां पर नेगेटीव है यहां पर मेरा ओवर्फॉस्ण आरा है कि यह सेकंड नम्बर ओप्षन है यह भी मेरा क्या है रॉंग है अभी क्या है कि third number देखते हैं if the carry into the sign bit position and carry out of the sign bit position are not equal and overflow condition is produced अभी देखते हैं कि एक बात आप लोग जो यह भी मैं लिख रहे हैं आप लोग यह रोट डाउन कर लेना यह थोड़ा important है overflow होता है C in, X और C out अभी C in और C out क्या होता है एक्सवर को आपको पता होगा एक्सवर का मतलब क्या होता है A, X और B है तो इसका मतलब simply होगा A, B बार प्लस A बार B यह मैं आपको आगे वाले एक लाज़र बताऊगी यह तो अभी number position होता है तो यह मेरा है C in और यह है C out देखो जब यह मेरा है MSB तो जब MSB के पहले वाले से इधर आएंगे इस वाले पर जाएंगे तो यह होगा C out C in और MSB से इधर outside जाएंगे तो यह होगा मेरा C out है तो question मेरा बोल के रहा है if the carry into the sign bit position and carry out of the sign bit position are not equal जब मेरा यह दोनो C in और C out का value equal नहीं है यानि कि एक मेरा C in मेरा अगर 0 है तो C out मेरा 1 है या फिर C in मेरा 1 है तो यह मेरा 0 है यानि कि दोनों equal नहीं है तो जब दोनों equal नहीं होता है तो आप लोग देख सकते हो इसने हम लोग value put करते है एक माल लिख से लिए कि A को 0 और इसको 1 यह मेरा 0 है जैसे कि यहाँ A 1 कर लो और B का value आप 0 रख लो तो A का value और B का क्या है complement यानि कि 1 हो जाएगा A bar यानि कि 0 और B यानि कि यह तो इसका मेरा value क्या है 1 सब लोग देख सकते हुग है मेरा 1 आ रहा है जब दोनों equal नहीं है तो यह बोल रहा था कि R not equal तो overflow condition is produce हाँ produce तो हो रहा है मेरा 1 आ रहा है अगर मेरा यह है फिर 0 आता तो मेरा produce नहीं होता तो इसका देख आपते हैं इस option number के वाल कौन सा सही हो गया दी option सही हो गया next question in sign magnitude representation the binary equivalent of इतना इसी तब bit before यह मेरा मतलब पूछ रहा है इसका binary representation तो यह तो मेरा पहले ही बताया था तो इसका यह इधर का क्या है integer और इधर का क्या है decimal 22 को लिखना है 22 को आप ऐसे ही करो 0, 1, 2, 3, 3, 8, 4, 2, 1 तो और यहाँ पे 2 to the power 4 तो इसका 16 22 लिखना है तो क्या हो जाए गारा 1 यह इसका value 0, 1, 1, 0, 1 यह मेरा इसका यहरी की 16, 14, 20, 20 और यह 2 by 22 को तो हम दे यह लिख लिया ठीक है यह मेरा 22 का value अभ यह लिखेंगे यह इधर का decimal का value 0.5625 है तो इसमें simply जो भी best रहता है उससे multiply करते हैं तो 2 से multiply करने पर कितना आएगा 1.125 तो इसका विख लोग इधर वाला लिखेंगे 1 लिखने आ गया पचा क्या 0.125 इन्टू 2 करेंगे यह मेरा आज आएगा 0. तो इसका तो इसका जरका यह 0 लिख लिए है फिर 0.25 इन्टू 2 करने पर यह आएगा 0.5 तो इसका यह वाला 0 यह 0.5 इन्टू 2 यह मेरा आजाएगा 1.0 तो इसका 1 आगया अभी आप लोग देख सकते हो कि हम लोग तॉप टू बॉटम चलते हैं तॉप टू बॉटम क्या जाएगा 1.0.0.1 तो 22 कम ने क्या लिखा था 1.0.1 1.0.1 डबल जीरो वन अभी आप और यह क्या बोल रहा था अब आप्शन से मैच करेंगे तो यह आप लोग देख सकते हो कि जो मेरा यह नंबर है 22.5625 तो यह मेरा पॉजिटीव नंबर है सुनने कि अगर पॉजिटीव नंबर है मिन्स यह वाली ऑप्शन और यह वाली ऑप्शन तो ऐसे ही खत्म हो गई क्यूंकि मेरा यहां पर वन है और इधर कॉमा के जो लेफ्ट साइड वाला यह मेरा साइं डिपरजेंट करता है तो यानि कि यह नेगेटिव नंबर के लिए वान आता है यह कौन सा ओसन नंबर सही हो गया बी नेक्स्ट क्या जलते हैं तो यह नंबर क्यांट का पूछ रहा है तो मैं आपको बताते हूं कि किसी भी नंबर का अगर तो नंबर नेगेटिव नंबर होता है यानि कि आप लोग फिर से मैं रिपीट कर रही हूं कि किसी भी नंबर का हम लोग पूछ कंप्लेमेंट निकालते हैं तो नेगेटिव नंबर होता है यानि कि अगर प्लस सेवेंटिन का अगर हम लोग पूछ कंप्लेमेंट निकाल लेंगे इसका पूछ कंप्लेमेंट कर लेंगे तो मैरे को यह माइनस सेवेंटिन मिल जाएग वन जीरो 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 वन यह हो गया इसका टूच कॉंप्लिमेंट निकालना है तो इसका टूच कॉंप्लिमेंट निकालेंगे तो हो जाएगा यह वन का तो तुछ कंप्लेब्ट मैंने बता निकालने के लिए बताया था कि इधन से चलेंगे तो वन मेरा जिख रहे है वन तो रेंट बाकि जितने भी आएंगे वूर्ट के पोजिट हो जाएंगे जीरो के वन इसके यह हो गाए तो यह मेरा आप देख सकते हो कि कौन साइज में से ओप्शन मेंच कर रहा है ओप्शन नमबर बे नेक्स्ट क्वेस्टन के तरह चलते हैं अब नमबर इज एक्ष्प्रेश्ट इन बाइंट तो इस कॉम्प्लिमेंट एज इतना इतगे अब यह बोल रहा है कि कोई नमबर मेरा एक्स है इसका बाइंड़री जो गंप्लिमेंट है को इतना है इस का पूछ रहा है कि मेरा इस का वैल्यू कितना होगा सबसे पहले आप लेक्स सकते हो कि यहाा फोस्टे क्या बोलत है तो पीछले ही कॵेस्टन में मैंने आपको बताया है कि तूच कॉंप्लिमेंट का क्या मतलब जहां पर तूच कॉंप्लिमेंट आएगा उसका मतलब नेगेटिव नंबर हो जाएगा तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हो कि बी और ऐसे यह लिए हो गया यह तो पोजिटिव है में से कोई हो सकता है सब्सक्राइब करतें इसका क्या है इसका निकाले तो इसka तै force Växज निकालने क्लिए मैं रेकिगत देख लिए तो वन का वन एसा ही पादी सब का कंप्लिमेंट कर देंगे यह वन का 0, 1, 1, 0 तो कौन सा यह value आप देख लो कि आ जाएगा 1, 2, 4, 8 यानि कि 8, 4, 12 और यह 1, 13 13 हो जाएगा और जब यह 2's complement है तो यह मेरा minus 13 यह मेरा सही हो गया option D, next question क्या है कि binded data is being represented in size of byte and in 2's complement form the number of 0's present in representation of इतना decimal यह मेरा minus कितना मेरा decimal value दिया हुआ है तो पूछ रहा है कि इसका हम लोग अगर 2's complement निकालेंगे उसमें जो 0's की संख्या आएगी वो मेरा कितना होगा तो सबसे पहले हम लोग कि मेरा minus 127 दिया हुआ है तो सबसे पहले हम लोगा plus 127 का 2's complement निकालना हीजी रहेगा तो इसका निकाल देंगे तो फिर मेरा minus 127 का 127 का आ जाएगा तो चलिए 127 को हम लोग bindery में convert करते हैं simply इसको bindery में convert करने पे आ जाएगा 1, 2, 4, 8, 6, 16 32, 6, 4 तो यहां देखरों सबकी value अगर आप एक टक होगे तभी यह आएगा 127 और जबकि यहां पर मेरा यह sign bit के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे 0 यह नहीं कि plus 127 को हम लोग इता लिख सकते हैं अभी मेरा को चाहिए minus 127 को इसका क्या चाहिए तूज कंप्लिमेंट चाहिए तो तूज कंप्लिमेंट में मैंने बताया था कि आपको फर्स डिजिट 1 दीखिया तो 1 देम करते हैं बाकी सबको आप 1 है तो 0 और 0 है तो 1 कर दो तो यह मेरा आ गया minus 127 तो यह मेरा है 2 है तूज कंप्लिमेंट ठीक है अभी यही मेरा क्वेशन में पूछा था कि जो 2 कंप्लिमेंट है इसमें 0 की संग के कितनी है तो अब देख सकते हो 3 और 3 यहाँ पर 6 आ है option मेरा 6 परी हो गया next question की तरफ चलते है 4 bit 2 कंप्लिमेंट रिपरजेंटेशन ओफर डेसिमन number is 1000 यह बोल रहा है कि मेरा 4 bit का एक number दिया हुआ है इसका तूज कंप्लिमेंट निकालेंगे तो वह number क्या होगा तो मैंने बताया तवही ट्रिक तूज कंप्लिमेंट निकालने का अगर आपको 1 देखे तो 1 का 1 ही छोड़ देना है बाकि सब को invert कर देना है यानि कि 1000 कंप्लिमेंट इतना ही होगा 1000 ही होगा मैं option देना है भूल गई हूँ तो मैं इसका बस आपको answer बता देती हूँ तो यह मेरा कितना हो गया यह मेरा original number हो गया तो आपकी इसकी value देख सकते हो कितना होगा 1248 है इसमें सिर्फ मेरा 8 है तो इसका 8 हो जाएगा और जोकि मैंने बताया था कि किसी भी हम लोग नंबर का निकालते है तो वो मेरा negative में हो जाएगा तो इसलिए इसका answer हो जाएगा minus 8 है आप लोग देख सकते हो बुक्त आप लोग मिला लेना या फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके option में डाल दोंगे ठीक है तो आज मैंने इतने ही question लिये थे और बाकी का question में अगले वीडियो में करवाऊंगी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंदा आई होगी तो like, share, subscribe करें और अगर कोई भी दिक्कत आई होगी तो आप लोग comment बॉक्त में लिक सकते हो तो मैं उसका फिर solution देने का अगले वीडियो में कोसिस करूँगी Thank you